इस अधियर यू कन सी इस आर नॉलमरी जब आप लोग स्क्रीन को उपन करते हैं मैं से एक्जल को यूज करना चाहते हैं तो उस वक्त आपके पास इस तरह के से कुछ स्क्रीन अपेर हो जाती है कि आपके पास यह जो एलिमेंट्स है किस किस परपस के लिए फरस्ट फरस्ट इस अगर हम लोग देखिए तो यह जहां पर मेरा मौस जो है वो आपका करसर क्लिक कर रहा है इस एरिया इस का क्विक अक्सेस टूल बार तो क्विक अक्सेस नॉर्मली डिजाइन तो पुट दा म ना अफर्ट यूछ यूजबर कमार्ण इन अपर्टिक अरिया हॉ यू केण एड़ अ मर कमार्ण जस लाइक अमने नौज़ करने जा रहा हूं कि एकस तूल बार में उसके सथ जो एरो बना हुआ है क्लिक करना है ठीक है जैसे आपके क्लिक करते हैं तो आपके पास आपके पास sort की option जो है कि आपके पास जो है वो आ चुकी है ठीक है तो इस तरीके से आप इस area में add करें अगर हम लोग देखें तो इसके बिलकुल साथ है menu bars ठीक है there are more than one menu just like file home insert page and like that ठीक है these are all you can say a menu ठीक है तो आपके तो नीचे की तरफ आजा है तो नीचे हमारे पास यह जो है यह 2016 का जो है हमारे पास वर्जन एग्सिस्ट कर रहा है तो उसमें नॉर्मली जो है एक sheet open होती है ठीक है जहाँ sheet is the actually working area where you can perform or write down any related task ठीक है if you want to write down you want to get the result about the additions ठीक है तो जैसे आप लोग जो है यहां पर लिखते हैं और इस एरिये पर लिखने के बाद आप लोग उसमें add कर लेते हैं तो इस तरीके से you can add multiple sheets while clicking on the plus signs ठीक है जी अब थोड़ा सा और मजीद उसके पास जाते हैं तो हमारे पास है formula bar formula bar जो है आपकी यह जो यह जो proper area is called ribbon जैसे हमने home पे क्लिक किया तो यह जितनी भी option available है is called ribbon तो उसकी बिल्कुल नीचे fx लिख सा fx stands for functions math से related है तो यहां पर just you write down your formula what you want to calculate suppose आपने दो value add की है two plus two तो उनको calculate करना है तो आप लोग यहां पर लिखेंगे वह formula क्या होती है कैसी होती है आने वाले दिनों में हम लोग discuss करेंगे ठीक है जी अब थोड़सा राइट सेर पर अगर हम लोग आ जाएं तो expand formula bar buttons ठीक है यहां पर यह देखें इस button पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यह formula bar button जो हो जो हो इसके बाद आपके पास number of columns होते है number of rows होते है every sheet है वा combination of more than one cells ठीक है तो cell is just like a rectangle area just like जैसे मैं right side पर क्लिक किया यह देखें आपके पास greenish area क्लिक हो रहा है इसको आप लोग जो है you can say a cell और इसको active cell भी कहा जाता है जहां पर actual आपका cell exist कर रहा है और इसका address जो है वह आपक active cell ठीक है और जहां पर आप लोग आप लोग कुछ भी write on कर सकते है इसके साथ है जी आपके पास normally every sheet है वा multiple rows and multiple columns ठीक है तो उनको आप लोग जो है with the help of scroll bar आर एक आप लोग उनको access कर सकते है तो there is main two types scroll bar vertical scroll bar and horizontal scroll bar ठीक है जी just like यह vertical है और यह आपके पास है और यह आपके प ठीक है उसके बाद if you want to maximize your particular area तो just click on the button which is available bottom side में आपके पास यह प्लस का साइन है और minus का साइन है आप लोग अगर इन पे क्लिक करेंगे प्लस पे तो आपका zoom जो है वो out हो जाएगा zoom in हो जाएगा और minus पर करेंगे तो आपके पास जो है have three main views first one is normal views second one is page layout views और third one is page break views अब यह जो तीनों views हैं आपके पास इन्शाला आने वाले दिनों में हम लोग discuss करेंगे जिस सबसे टॉप जो area है आपके पास यहां पर greenish area is call जहां पर book one लिखा हुआ है इस का title bar you can say a नीचे जो जैसे ही आप लोग किसी भी menu पर click करते हैं suppose मैं layout पर click करने लगा हूँ page layout प होगी है इंजर्ट पर click करता हूँ तो उस पर on हो जाती है ठीक है जी और आपके right side पर यह जो area है just like यह जो area जिसको कहते हैं जिसमें minus है rectangle है और cross है cross में आपकी file close हो जाएगी और यह जो rectangle है यह control button कि लाते हैं और यह आपके पस आपको file का size small और big करने में मतलब आपके पस जो है वो normally क्या करता है कि आपकी screen जो है वो restore और करने में आप जो है वो normally use होती है और minus भी जो है आपके पस just like आप इसको minimize करना चाहते है this is all about about the particular screen element